आज सुबह से ही दोस्तों एक के बाद एक ऐसी खबरें आ रही है जो कि काफी चौंकाने वाली है। और इसी दौरान Rishab Pant, जी हाँ दोस्तों, Rishab Pant जो कि इंडियन क्रिकेट टीम के स्टार क्रिकेटर हैं, उनसे जुड़ी खबर ये आई कि उनका कार एक्सीडेंट हुआ है और ये भीषण कार एक्सीडेंट हुआ जिसमें भयानक तरीके से, भयावह तरीके से उनकी कार जो है वो धू धू कर जली गई, जल गई और उनको भी काफ़ी चोटें आई हैं। पूरा मामला क्या है इस वीडियो में आपको बताएंगे दोस्तों। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा। दोस्तों Rishab Pant, जी हाँ Rishab Pant जिनके कई सारे फैंस हैं और खासकर देखिए इंडियन क्रिकेट टीम के बेहतरीन खिलाड़ी हैं पहली बात तो, और स्टार क्रिकेटर हैं। अब उनके साथ ऐसा हादसा हुआ है जो कि अंदर से एकदम दिल दहला देने वाला है, क्योंकि सोचिए कि कोई वीडियो देख रहा है उस हादसे हादसे से जुड़ी तो वो अंदर से दहल जा रहा है। Rishab Pant जिनके साथ ये पूरा हादसा हुआ है उनको इतनी ज़्यादा चोटें आई, आ, आ, उनको इतनी ज़्यादा चोटें आई हैं, सोचिए कि उनके सामने वो मंजर जो होगा वो कितना ज़्यादा भयावह होगा। दोस्तों देखिए खबर ये है कि Rishab Pant रुड़की जा रहे थे नए साल पर अपनी मां से मिलने के लिए, अपने परिवार से मिलने के लिए वो रुड़की जा रहे थे और उसी दौरान उत्तराखंड के एन एच अट्ठावन पर यह हादसा हुआ है और दिल्ली उनको देखिए रेफर किया गया है, ये बताया जा रहा है। Rishab Pant के साथ भया, भयानक ये जो कार एक्सीडेंट है ये हुआ और Rishab Pant जैसा मैंने कहा आपको कि अपनी माता श्री से वो मिलने के लिए उत्तराखंड जा रहे थे और रुड़की में उनके साथ ये हादसा हो गया। गंभीर उनको चोटें आई हैं दोस्तों, बहुत ज़्यादा गंभीर उनको चोटें आई हैं, सर पर चोट आई है, पीछे बैक में पीठ पर उनके काफ़ी ज़्यादा चोट आई है और गाड़ी जो है जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर इस वक्त वायरल हो रहा है वो धू धू कर जलती हुई दिखाई दे रही है। उस वीडियो को देखकर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो पूरा हादसा है वो कितना भयानक होगा और इस मौत के मुंह से कहीं ना कहीं निकलकर बाहर आए हैं Rishab Pant, जिसके लिए पहली बात तो उनकी तारीफ होनी चाहिए और दूसरी बात ये कि अब उनके स्वस्थ उनके इलाज की कामना इस वक्त की जा रही है कि वो जल्द से जल्द स्वस्थ होकर लौटे। देखिए सबसे पहले तो मैं आपको गाड़ी के तहस नहस होने का वीडियो दिखाती हूँ, किस तरीके से गाड़ी जब जल गई पूरी तरीके से, जब ये पूरा हादसा हो गया तो वो जो गाड़ी है उसकी हालत क्या हो गई दोस्तों, सबसे पहले आपको वो वीडियो दिखाना चाहेंगे, ये वीडियो देखिए आप।
जी, तो गाड़ी किस हालत में, किस हालत में है इस वक्त आपने देखा होगा, कितनी बुरे हालात में गाड़ी दिख रही है पूरी वीडियो में, ये साफ तौर पर देखा जा सकता है। और इसी से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जो पूरा हादसा हुआ है वो कितना ज़्यादा भयावह होगा और कितनी मुश्किल से जान बचाई है Rishab Pant ने अपनी, ये साफ तौर पर देखिए देखा जा सकता है, कहा जा सकता है। दोस्तों आप देखिए, ये भी बताया जा रहा है कि Rishab Pant की गाड़ी में और भी लोग मौजूद थे, लेकिन पुलिस ने इस बात को क्लियर किया है कि ज्यादा लोग मौजूद नहीं थे, Rishab Pant खुद ही गाड़ी चला रहे थे और अचानक उनकी झपकी लगी, आंख लगी उनके, और हुआ ये कि डिवाइडर से जाकर उनकी जो गाड़ी थी वो टकरा गई और उसी दौरान उनकी जो गाड़ी है वो जैसे ही टकराई वो फायर जो है उस गाड़ी में उठ गया और अचानक से वो जो गाड़ी है वो जलने लगी। लेकिन उसी वक्त Rishab Pant ने क्या किया कि Rishab Pant ने विंडशील्ड जो होती है उसको तोड़कर वो बाहर कूदे और उन्होंने अपनी जान बचाई। लगभग पाँच से छः बजे के बीच में यह हादसा हुआ है, उसी दौरान हुआ है, छः से सात, पाँच से छः, इसी दौरान यह हादसा हुआ है। और काफ़ी धुंध भी हो सकती है दोस्तों, जिसकी वजह से शायद उनको आगे दिखा ना हो और उसी की वजह से डिवाइडर से उनकी जो गाड़ी है वो टकरा टकरा गई हो। उत्तराखंड का ये पूरा मामला बताया जा रहा है, उत्तराखंड में ये हुआ है जहां वो अपने घर जा रहे थे। अब आपको देखिए दिखाना चाहेंगे इस पूरे मामले से जुड़ा सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया दोस्तों, जिस सीसीटीवी फुटेज में साफ तौर पर दिख रहा है कि गाड़ी सामने से आ रही है और वो अचानक से डिवाइडर से टकराती है और भयावह उस वक्त जो मंजर है वो साफ तौर पर सीसीटीवी फुटेज में दिखाई देगा आपको। बिना देर के सीसीटीवी फुटेज दिखा देते हैं, सीसीटीवी फुटेज देखिए आप। जी, तो आपने देखा होगा इस वीडियो में कि कैसे गाड़ी आ रही थी और वीडियो में सुनाई भी दे रहा है कि गाड़ी आई और अचानक से वो डिवाइडर से टकराती है और उसके बाद ही ये पूरा हादसा हुआ है। अब आपको मैं बता बताना चाहूँगी दोस्तों कि Rishab Pant की हालत अभी काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। हालांकि डॉक्टर्स का कहना है कि Rishab Pant की हालत में थोड़ा सुधार है और जिस वक्त वो आए थे अभी वो खतरे से बाहर है, ये डॉक्टर्स का कहना है। लेकिन डॉक्टर्स ने और क्या-क्या कहा है, साथ ही डॉक्टर्स ने आगे Rishab Pant की रिकवरी के लिए क्या कुछ कहा है, उनका वीडियो भी आपको दिखाना चाहेंगे। डॉक्टर्स का वीडियो देखिए दोस्तों।
क्रिकेटर Rishab Pant अभी हॉस्पिटल में आए हैं और इनिशियली डॉक्टर्स की टीम उनकी देखभाल कर रही है, अंडर इवेल्यूएशन है वो, और कुछ जांचों के बाद ही हम आगे डिटेल बता पाएंगे।
और फिलहाल वो स्थिर हैं और ऐसी कोई चिंता की बात अभी लग नहीं रही है। डॉक्टर्स की टीम पूरा इवेल्यूएशन कर ले, उसके बाद एक डिटेल मेडिकल बुलेटिन।
जी, तो जैसा आपने देखा कि डॉक्टर्स ने कहा है कि अभी इस वक्त रिकवरी चल रही है उनकी और जो दिल्ली से दिल्ली अस्पताल में उनको देखिए रेफर किया गया है। पहले देहरादून में उनको शिफ्ट किया गया था, उसके बाद अब दिल्ली के अस्पताल में उनको रेफर किया गया है, ऐसा बताया जा रहा है। डॉक्टर्स ने भी क्या कुछ कहा ये आपने सुना होगा। तो Rishab Pant किस तरीके से अपनी जान बचाकर गाड़ी से कूदे हैं और कैसे उन्होंने अपनी जान बचाई है, ये शायद वही जानते होंगे। वो भयावह मंजर शायद उन्होंने जो देखा होगा अंदर उस शख्स के अंदर जो डर बैठ गया होगा दोस्तों, ये शायद वही कल्पना कर सकता है, क्योंकि वो वाकई मौत के मुंह से वो बाहर आए हैं। और अभी इस वक्त सब उनके स्वास्थ्य की कामना कर रहे हैं कि वो स्वस्थ होकर ही वापस लौटें और दोबारा खिलाड़ी के तौर पर, शानदार खिलाड़ी के तौर पर दिखाई दें इंडियन क्रिकेट टीम में। तो अभी देखिए, अगर मैं आपको Rishab Pant के बारे में बताऊं तो Rishab Pant को लेकर कई लोगों ने ट्वीट्स करके उनके अच्छे स्वास्थ्य की कामना की है, जिनमें मोहम्मद शमी भी एक हैं। मोहम्मद शमी इंडियन क्रिकेट टीम के बेहतरीन खिलाड़ी, उन्होंने भी सीधे तौर पर Rishab Pant को कहीं ना कहीं देखिए ट्वीट किया। उन्होंने ट्वीट जो है उनका वो दिखा रहे हैं हम इस वक्त आपकी स्क्रीन पर हैं, और उसमें वो साफ सीधे तौर पर वो कहते हुए नजर आए हैं कि जल्द से जल्द Rishab Pant स्वस्थ होकर वापस लौटे, यही हमारी कामना है, अल्लाह सब कुछ ठीक करेगा, ये मोहम्मद शमी ने लिखा है। तो अभी इस वक्त के अगर मैं इन खबरों की बात करूं दोस्तों, तो मैं शुरुआत में मैंने इसलिए कहा कि सुबह से ही ऐसी खबरें आ रही है जो चौंका देने वाली है। इससे पहले पीएम नरेंद्र मोदी जी की मां हीराबा का निधन हुआ और वो खबर भी सुबह सुबह आई। PM Modi ने खुद उस बात की जानकारी ट्वीट करके दी। PM Modi खुद गए अहमदाबाद और अपनी माता जी को उन्होंने मुखाग्नि दी, साथ ही अंतिम संस्कार में शामिल हुए और अब दोबारा वो काम पर लौट चुके हैं। तो ये जो दो बड़ी खबरें हैं ये आपके सामने हम लेकर आए हैं। अब इन दोनों खबरों पर आपकी राय क्या है दोस्तों, ये आप हमें ज़रूर बताइएगा। इस खबर पर क्या है आपकी राय कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।